नमस्ते, हरिओम नमः शिवाय, JAIGURUJI सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tarot By TJ पर। I am back with another candle wax reading for you guys, उन लोगों के लिए जो कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, यानी कि अगर आपकी किसी पर्टिकुलर पर्सन से बातचीत नहीं हो रही है और आप उस व्यक्ति की ऊर्जा, उनके थॉट्स, फीलिंग्स, इमोशंस अपने प्रति जानना चाहते हो, then this is the reading for you. Okay, so ये टाइमलेस और जनरल रीडिंग होने वाली है। Please watch with an open mind. किसी भी व्यक्ति के लिए ये उनकी पर्सनल रीडिंग नहीं है। ओके, ये जनरल रीडिंग है, सभी के लिए है। यहाँ पे मल्टीपल मैसेजेस आएंगे और जितने डाउनलोड्स, जितने इंसाइट्स यहाँ पे आएंगे मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। आज अगेन इंट्यूटिवली मैंने कैंडल पिक करी है आप लोगों के लिए और मेरे हाथ में ये ऑरेंज कलर की कैंडल आई है। Before we move further, video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हैं, एंड हमारे WhatsApp CHANNEL पर भी आप हमारे साथ में कनेक्ट हो सकते हो गाइस। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Weekly zodiac updates, daily remedies, tips, tricks और ऐसी बहुत सारी चीज़ें मैं शेयर करती रहती हूँ ग्रुप पर जो कि आपके काम आ सकती हैं। सो महादेव का नाम लेकर के आज का ये डिविनेशन सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। May Lord Shiva guide and protect all of us. May Maa Bhagwati lead us in light, in right direction, in light direction, in the direction of light. Okay, चलिए मैंने कैंडल आप लोगों के लिए जला ली है। लेट्स सी जिनसे आपकी बातचीत नहीं हो रही है आज के दिन में एंड स्पेसिफिकली इस समय पर इस व्यक्ति की ऊर्जा कैसी है, जनरल ऊर्जा कैसी है। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत सारे लोग पहले ही किसी ऐसे पर्सन के बारे में सोच रहे हैं जिनको ईविल आई हुआ हुआ है, नज़र दोष है, नज़र लगी हुई है और उनकी अपनी खुद की कार्मिक जर्नी भी चल रही है जो कि बार बार अधूरी रह जाती है क्योंकि वो लेसन सीख नहीं पाते हैं और फिर बीच में गैप आ जाता है। और यहाँ पे थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस भी काफ़ी सारे लोगों के लिए दिखाई दे रहा है मुझे। ऑल राइट, सी यहाँ पर एक आंख जैसा एक सिंबल बन रहा है, तो ये व्यक्ति हो सकता है कि आपसे बातचीत नहीं कर रहे हैं लेकिन ये आप पे नज़र ज़रूर रख रहे हैं। नंबर सेवन मुझे दिखाई दे रहा है, जुलाई का महीना काफ़ी सारे लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। ल से काफ़ी सारे लोगों का नाम हो सकता है। म दिखाई दे रहा है, ल दिखाई दे रहा है।
ल से लव भी हो सकता है, लव कनेक्शन काफ़ी सारे लोगों के लिए। मुझे ऐसा लग रहा है मैग्नेटिक सा ये बॉन्ड है आप लोगों के बीच में, आप चाह करके भी एक दूसरे से ज़्यादा टाइम अलग नहीं रह पाते हो, या आप दोनों में से कोई एक पर्सन है जो वन साइडेड लव वाली सिचुएशन में भी है, एक तरफा प्यार एक्सपीरियंस कर रहे हैं या ऐसी जर्नी में है which is completely one sided, पूरी तरीके से एक तरफा है और ये व्यक्ति जो है ये समझ नहीं पा रहे हैं इस चीज़ को कि कैसे इस सिचुएशन को ये हैंडल करे और ये पर्सन भाग रहे हैं। मुझे ना ये भागते हुए दिखाई दे रहे हैं और छुपते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये अकेले में बैठे हुए हैं। यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक फिगर बना है। If you can see this, where is my wand, just a second. Yes, so अगर आप यहाँ पर देखें ध्यान से तो ये पर्सन बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, जैसे घुटने मोड़ करके बैठे हुए हैं, चेहरा नीचे की तरफ है, अपने गोद में या तो फ़ोन की तरफ देख रहे हैं या चेहरा नीचे करके जैसे उदासी में देखते हैं उस तरीके से फेस है। और यहाँ पे स्पिरिट गाइड इनके मौजूद हैं जो इनको you know positive energy इन तक भेज रहे हैं, बट ये रिसेप्टिव एनर्जी मुझे नहीं दिखाई दे रही है। ये रिसीव नहीं कर रहे हैं ब्लेसिंग्स को, ये अपनी ही ब्लेसिंग्स को ऐसा लग रहा है यूँ ही जाने दे रहे हैं, जो कि अच्छा नहीं है। लेजीनेस वाली एनर्जी दिखाई दे रही है मुझे। समवन हु इज़ लाइक कोई ऐसा पर्सन जिसने डिसाइड कर लिया है to go with the flow, जो भी जैसा भी हो रहा है देखा जाएगा, अपनी तरफ से मुझे कुछ भी नहीं करना है। एटलीस्ट आज की एनर्जी मुझे इस तरह से दिखाई दे रही है। हो सकता है कि इनकी तबीयत भी ठीक नहीं है, ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि ये ठीक फील नहीं कर रहे हैं, इनकी तबीयत ठीक नहीं है, ये रेस्ट ले रहे हैं। मे बी आज के दिन में ये काम भी नहीं कर रहे हैं, वर्क भी नहीं कर रहे हैं, या वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, देखो शायद घर से काम कर रहे हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि ये फ़ोन पर हैं, कॉलिंग चल रही है, किसी का कॉल आया हुआ है या ये कॉल करने के बारे में सोच रहे हैं। लेट्स सी आपको लेकर के क्या इनके थॉट्स हैं। महादेव प्लीज़ मुझे गाइड करें, आज के दिन में आपको लेकर के इनके क्या थॉट्स हैं। सी दोबारा से एक टेलीफोन जैसा सिंबल यहाँ पे बन गया है, तो ये कॉल करने के बारे में सोच रहे हैं, आपको वापस से अप्रोच करने के बारे में सोच रहे हैं, अपने मन को जैसे ज़बरदस्ती संभालते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इन्हें ऐसा फील हो रहा है कि आप लोग सेपरेटेड हो, अलग हो, लेकिन फिर भी पूरी तरीके से आप लोग अलग नहीं हो।
या आप लोगों के बीच में breakup patch up, breakup patch up ऐसी सिचुएशन चलती रहती है। या कई बार ऐसा होता है कि प्रॉपर ब्रेकअप नहीं होता है, सिर्फ बातचीत बंद हो जाती है। काफ़ी सारे लोग जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में होने की वजह से कंफ्यूजन में हैं। अगेन आई कैन सी मेरे व्यूअर्स में से कोई हैं जिनके हा, एक हाथ में फ़ोन है और एक हाथ में कप जैसा कुछ है। ओके, ये हिंट है गाइज आप लोगों के लिए। ऑफ कोर्स ये मैसेज नहीं है, ये सिर्फ हिंट है। आई कैन ऑल्सो सी कि आप में से बहुत सारे लोग, मेरे व्यूअर्स में से बहुत सारे लोग ना मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं और उनके जो एंजल्स हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं। आप लोगों के व्यूअर्स, आप लोगों के जो एंजल्स हैं, जो आपके गार्जियन एंजल्स हैं, वो इस रिश्ते के बेस को मजबूत बनाने में मदद कर रहे हैं और आपको एक मजबूत इंसान बनाने में आपकी हेल्प कर रहे हैं, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपकी इस जर्नी के लिए। फ्लेम को ज़रा देखिए कितनी हाई फ्लेम जा रही है। सो, हो सकता है बातचीत नहीं हो रही है, but just look at the passion. Sorry, कितना लाइक हाई फ्लेम है, कितनी हाई एनर्जी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सामने वाला व्यक्ति किसी तरह के गिल्ट में जा रहे हैं और ये कुछ सोच करके जैसे परेशान हो रहे हैं कि अरे ये मैंने क्या कर दिया, ये मुझे नहीं करना था। एंड इन्होंने जैसे एकदम हबड़ तबड़ में कोई फैसला लिया है और वो इनको नुकसान कर गया है, या किसी और के इन्फ्लुएंस में आकर के ये अपनी अपना रास्ता भटक गए हैं, ये भी इनको लग रहा है। यहाँ पर ऐसी भी पॉसिबिलिटी है, मुझे कई लोग हैं जो कि जज, लॉयर, एडवोकेट इस तरह के प्रोफेशन में हैं, या कि इस तरह का स्वभाव है, इस तरह का नेचर है, परेशानी सुलझाने के बारे में सोच रहे हैं। But I can also see कि ये जो पर्सन है, जिस तरीके का ओवरऑल पैटर्न बन रहा है ना गाइज आज की रीडिंग में, मैं ये बता सकती हूँ कि ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने वाले इंसान है। आप ऐसे पर्सन के साथ में डील कर रहे हो जो पूरी तरीके से जैसे लॉजिकल माइंडसेट वाला व्यक्ति है, बहुत अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं हर चीज़ में, तो उस वजह से इनकी एनर्जीज जो है थोड़ी सी इम्बैलेंस रहती है और थोड़ा सा इनका जिंक्स जो है वो क्रिएट हुआ हुआ है। करियर से जुड़ा हुआ भी यहाँ मैसेज आ रहा है, सामने वाले व्यक्ति के करियर से जुड़ा हुआ कि इनका जिंक्स क्रिएट हुआ हुआ है पैसे को लेकर के और करियर को लेकर के। शायद मेहनत कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन इनका कुछ भी जैसे ना फल नहीं मिल रहा है इनको अपनी मेहनत का।
और बैक टू स्क्वायर वन हो जाते हैं हर सिचुएशन में। कहीं से भी निकलने की कोशिश करते हैं, बढ़ने की कोशिश करते हैं, कुछ इनका हो नहीं पाता, ये बैक टू स्क्वायर वन हो जाते हैं, वापस वहीं जा ढाक के तीन पात वहीं इकट्ठे हो जाते हैं जहाँ से इन्होंने जर्नी अपनी शुरू करी थी। I feel कि ये पर्सन रिकनसाइल करना चाहते हैं व्यूअर्स। मैं कैंडल को यहाँ पे प्लेस कर रही हूँ। ये रिकनसाइल करना चाहते हैं, ये आपके साथ में जुड़ना चाहते हैं, बट देखो थोड़ा बहुत गुस्सा तो है इनकी एनर्जी में, एंगर है, रिग्रेट है, अभी अपने आप को लेकर के हो सकता है, आपको लेकर के हो सकता है। थोड़ा सा मुझे केयरलेस एटीट्यूड भी दिखाई दे रहा है। एक चीज़ होती है गोइंग विद द फ्लो कि ठीक है चलो जो चीज़ जैसी चल रही है वैसे ही चलने देते हैं, जो कि यहाँ पे निकल के आया था। बट देन पूरी तरीके से चीज़ों को छोड़ देना, ये पर्सन कुछ ऐसा कर रहे हैं जो कि आपके और इनके फ्यूचर के लिए शायद बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ना हो। और ऐसा भी हो सकता है कि क्योंकि हम लोगों ने आज की और इस समय की ऊर्जा चेक करी है तो इस टाइम की ये एनर्जी इनकी आ रही है। रेस्ट मैं आप लोगों के लिए डेली की अपडेट्स पोस्ट करती रहती हूँ। इफ़ यू कैन सी आपको यहाँ पर एक चेहरा दिखाई देगा। यस, जस्ट लुक हियर, यहाँ पे ये जो है, सॉरी ये माथा है, सर है, आंखें हैं, नाक है, लिप्स हैं, ये कान बने हुए हैं। तो ये बहुत क्लियर एक पिक्चर जो है वो यहाँ पे हमको बनती हुई दिखाई दे रही है। और यहाँ चेहरे के एक्सप्रेशंस अगर हम पढ़ें तो बहुत गंभीर सी ये लुक दिखाई दे रही है। समवन हु इज वेरी सीरियस, दिमाग के अंदर हौच-पौच चल रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है। नाक बहुत बड़ी है, ईगो बहुत बड़ा है और मुंह छोटा है, यानी कि मुंह अपना जो जबान है वो सिल रखी है, बोल नहीं रहे हैं। सो देखिए कितना ब्यूटीफुली, कितना वंडरफुली स्पिरिट गाइड्स जो हैं वो हमको मैसेज हम तक पहुंचाते हैं। मैं जानती हूँ देखने वाले बहुत सारे लोग आप में से ऐसे हैं जो कि यकीन रखते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डाउट के माइंडसेट के साथ में आते हैं। तो ऐसा है कि दुनिया में बहुत कुछ ऐसा है जिसके बारे में आप नहीं जानते हैं, मैं भी नहीं जानती होंगी, और शायद ये जीवन हमारा जो है ये इतना लंबा नहीं है कि हम जान भी पाएं, राइट। सो Yes, it's about faith, it's about believing and trusting जो भी गाइडेंस हमको हायर बीइंग्स की तरफ से मिल रही है, क्योंकि वो पॉजिटिव एनर्जीज हैं, वो हमारी भलाई चाहते हैं और जब हम उनसे जुड़ते हैं, उनसे बात करते हैं, तो वो हमको सही दिशा में ले जाने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पे Tarot By TJ चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए, इन जनरल सभी के लिए, कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, हर कोई वीडियो देख सकता है, हर कोई जो है वो अपने लिए गाइडेंस ले सकता है। मैं अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट, कुछ हेल्प अपनी तरफ से आप लोगों के लिए you know कर पाऊँ। एंड दैट्स इट गाइज, इस रीडिंग को हम यहीं क्लोज कर रहे हैं। बहुत ही uh, अच्छी एनर्जी और बहुत ही डायरेक्ट डायरेक्ट सी एनर्जी मैसेजेस यहाँ पे हमारे पास में आए हैं इस रीडिंग में। जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए Tarot By TJ। I will see you guys next time, till then नमस्ते, टेक केयर, हरिओम नमः शिवाय, JAIGURUJI.
अगर आप tarot card reading सीखना चाहते हैं तो व्हाट्सएप करें plus nine one seven O four two five five O eight four nine पर।